अगला क्या है? Object clause. Object clause क्या बताया था कि आप किस चीज का काम करने वाले हो। देखते हैं। The most important object clause is the memorandum of association of a company. In the object clause, object clause के अंदर the object clause with the layer, uh, with the lay down object of the company, मतलब क्या कंपनी करेगी क्या नहीं करेगी, किस चीज का बिजनेस है नहीं है, वो सब लिखा होता है। A company can not anything beyond the outside its object. अगर कंपनी ने लिखा है स्टील का काम करेगी, वो कपड़े का काम कर रही है, तो कंपनी ने क्या करे, अपने ऑब्जेक्ट क्लॉज को क्या कर दिया, मतलब कि फॉलो नहीं किया, उसके बियॉन्ड चले गया। तो इस काम को अगर कोई कंपनी ना जो चीज लिखा है इसके बियॉन्ड चले जाता है ना, इसको बोला जाता है अल्ट्रा वायरस एक्ट। इसको क्या बोलेंगे लॉ में? अल्ट्रा वायरस एक्ट बोला जाएगा। आगे क्वेश्चन भी आएगा, डॉक्ट्राइन ऑफ अल्ट्रा वायरस क्या होता है। तो आप अगर कोई भी रूल के बियॉन्ड जाओगे that is a ultra vires act beyond termed will be, किसे क्या बोलेंगे? अल्ट्रा वायरस एंड वॉइड। ये काम आपका बेकार हो जाएगा। मान लेते हैं हमारे ऑब्जेक्ट क्लॉज के अंदर या आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लोन लेना लिखा ही नहीं था कि कंपनी लोन लेके काम करेगी, और मैंने बैंक से पचास लाख का लोन ले लिया। उसके बाद लोन लेने के बाद कंपनी को बैंक वालों ने नोटिस भेजा, कंपनी ने बोल दिया हम लोन का पैसा रिटर्न क्यों करें, हमारे तो ऑब्जेक्ट क्लॉज में लोन लेना नहीं था, तो आपने जब लोन दिया था तो शुरू से ही हमारा कॉन्ट्रैक्ट बना ही नहीं था, यानी वॉइड एवेन्यूसियो। आपने पहले पढ़ा होगा स्टार्टिंग से ये कॉन्ट्रैक्ट इनवैलिड था सर, तो आपने जो लोन के पैसे दिए आपको लोन का पैसा हमसे रिकवर करने का कोई हकदार नहीं बनता है। इसलिए जब कभी भी कोई भी कुछ काम करता है तो पढ़ लेना कंपनी का क्या ऑब्जेक्ट क्लॉज, और कंपनी कभी भी अपने किसी भी क्लॉज को ऐसे सिचु मेमोरेंडम को फ्यूचर से अपडेट कर सकती है, बैक डेट से अपडेट नहीं कर सकते, रूल ही नहीं है सिर्फ एक क्लॉज को छोड़ के। फ्यूचर से कैसे सर, कि मान लेते मैंने लोन ले लिया और यहां पे लिखा था, अब फ्यूचर में हम चेंज कर देते हैं कि हम लोन जो लेंगे वो दूसरे काम के लिए तो ऐसे तो बैंक वाला फंस जाएगा। तो आप पास से अपडेट नहीं कर सकते, किससे कर सकते हो आप? फ्यूचर से। तो ऑब्जेक्ट क्लॉज में क्या डालना है सर? नेम डालना है। ऑल्टरनेशन कैसे होगा? आपको सिंपल हर किसी में देखो क्या पास कर देना है, SR. If company has raised money from the public issue prospectus and part of such money remain unutilized, मैंने आपसे दस रुपए लिए थे शेयर्स के और दस में से मैंने पांच यूटिलाइज किया, पांच यूज ही नहीं किया, और जब मैंने आपसे दस रुपए लिए थे मैंने बोला था मैं स्टील का काम करूंगा, अब मेरे मन में आ रहा है कि मैं कपड़े के व्यापार में भी चला जाऊं, लेकिन पुराने शेयर होल्डर के पांच रुपए मेरे पास अभी भी रखे हैं तो मैं चेंज नहीं कर सकता। अगर मेरे पुराने शेयर होल्डर के पूरे पैसे स्टील के व्यापार में लग गया हो, तब मैं सोचूं कि कपड़े का व्यापार करूं तो कोई ऐतराज नहीं है। लेकिन पुराने शेयर होल्डर ने जो ऑब्जेक्ट देख के पैसे दिए थे वो पैसे अभी तक आपने यूज ही नहीं किए तो आप बदल नहीं सकते। तो कहने का मतलब क्या है, if a company raise money, यानी पैसे लिए थे from public by issue of prospectus, यानी शेयर से, any part of such money remain unutilised with the company, company के पास अभी पैसे पड़ा है उसका यूज ही नहीं किया, then company shall not alter object clause, तो उसे बदल ही नहीं सकता। आप भी सोचो, नहीं बदला जा सकता। इसके बाद the money through the prospectus unless, मतलब मनी अगर उसके पास पड़ा हुआ है तब। तीसरा part, the company has publish the prescribe detail and आपका जस्टिफिकेशन फॉर सच अल्टरनेशन। जब कभी भी कंपनी ऑब्जेक्ट को करेगी तो ऐसे सिचुएशन में दो न्यूज़पेपर में हमेशा इश्तेहार देगी, दो न्यूज़पेपर में, वैसे तो हर केस में जितने भी केस किए हैं ना, हर केस में कंपनी को दो न्यूज़पेपर के अंदर एडवर्टाइज करना है, एक इंग्लिश न्यूज़पेपर, एक वहां के वर्नाकुलर। वर्नाकुलर क्या होता है हमारा, उसके लोकल लैंग्वेज है, यार मान लेते हैं कि आपका महाराष्ट्र में है तो मराठी न्यूज़पेपर में और एक इंग्लिश न्यूज़पेपर में, दो लैंग्वेज में दे देगी, इंग्लिश न्यूज़पेपर और यहाँ के। इसके बाद circulating the place where the company registered office company situated, और यहाँ पे सब कुछ सिचुएटेड है वो सारा सर्कुलेट कर देगी। यानी भैया objects clause को अल्टर करना है तो थोड़ा समस्या है, एसआर तो पास करोगे लेकिन शेयर होल्डर का ऑब्जेक्ट यहाँ पे डिफॉल्ट नहीं करना है। अगर उसने बोल दिया करिए तब आप कर सकते हो, करने के बाद आपको वहां पे नाम न्यूज़पेपर वगैरह में बताना पड़ेगा भैया इस कंपनी का कारोबार ये नहीं रहा। जैसे मान लो रिलायंस का मेन काम क्या है, पेट्रोल का काम है, ऑयल का काम है रिलायंस का काम। या जियो का काम क्या है, जियो एक अलग कंपनी बनाने जा रहे हैं तो जियो का काम क्या है, नेटवर्क डिस्ट्रीब्यूशन का। और उन्होंने फ्यूचर में सोच लिया कि अब हम नेटवर्क डिस्ट्रीब्यूशन कर तो रहे हैं, हम साथ इसको छोड़ के हम अब और कोई काम करना चाह रहे हैं, हम इसके अलावा कोई और काम, मान लेते हैं लैपटॉप बनाने की कोशिश कर रहे हैं, अब इस काम को नहीं करेंगे। तो भैया जो आप लोगों ने पैसे लगाए थे, सोचा था भैया कंपनी नेटवर्क ज्यादा होगा, रिचार्ज ज्यादा होगी, कंपनी कमाएगी ज्यादा, पैसे भी ज्यादा कमाएंगे, कंपनी अपना ऑब्जेक्ट बदल देगी तो आपका तो नुकसान हो जाएगा। तो इस केस में हमें सारा अप्रूवल लेना पड़ता है। चलिए अब क्या कहता है, आप prescribe detail justification of change name place, website पे भी आपको बदल हाईलाइट करना पड़ेगा। जैसे sol का आप देखते हो रिजल्ट आता है तो ब्लिंक होने लग जाता है, ऐसे भाई हाईलाइट करो। And company shall within a thirty दिन, तीस दिन के अंदर रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को एसआर कॉपी दे देना होगा, भैया कोई गलती नहीं कर रहे। और registrar shall within a thirty days register alternation of the issue certificate, और तीस, अगले तीस दिन में रजिस्ट्रार बोलेगा ले भाई तेरा ऑब्जेक्ट चेंज हो गया, तेरे को नया सर्टिफिकेट हम दे रहे हैं।
इसके बाद क्या होगा sir, the alteration shall be not effective until the has been registered by the registrar. कहता है जब ऑल्टरेशन हो गया shall not affected until it has been duly registered by the registrar. यानी अगर रजिस्टर, रजिस्ट्रार जो है आरओसी ने आपके इसको रजिस्टर कर लिया तो ये अफेक्टेड सेल उसको कोई अफेक्ट नहीं कर सकता, सिंपल सी बात है। तो ये क्या था सर हमारा objects clause. तो objects clause को एक बार फिर से देखो, objects clause क्या है, कंपनी किस चीज का बिजनेस करेगी, इसको चेंज करने के क्या तरीके हैं, एसआर पास कर लीजिए और शेयर होल्डर का पैसा सारा यूज हो जाना चाहिए, दो न्यूज़पेपर में इश्तिहार दे दीजिए, वेबसाइट के ऊपर लगवा दीजिए, तीस दिन में आरओसी को जमा करवा दीजिए, आरओसी तीस दिन में नाम चेंज कर जाएगा, हो गया आपका objects clause चेंज।